नमस्कार दोस्तों, इंडियन रेल मुसाफिर चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है नंदीग्राम एक्सप्रेस के बारे में, जो कि मुंबई से नागपुर के बीच में चलती है वाया नांदेड़ होकर। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है नंदीग्राम एक्सप्रेस, जो कि वाया हजूर साहिब नांदेड़ होकर चलती है। ये जो ट्रेन है वैसे छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस मुंबई से नागपुर के बीच में रोजाना चलती है, डेली ट्रेन है। अगर इसके रूट मैप के बारे में बात करें तो ये मुंबई से इगतपुरी, नासिक, मनमाड, औरंगाबाद, हजूर साहिब नांदेड़, आदिलाबाद होती हुई ये नागपुर में जाके अपनी यात्रा जो है समाप्त करती है। नंदीग्राम एक्सप्रेस का जो ट्रेन नंबर है वो है ग्यारह चार सौ एक, जो वाया नांदेड़ होकर चलती है। ये जो ट्रेन है डेली ट्रेन है, हफ्ते के सातों दिन चलती है। नंदीग्राम एक्सप्रेस जो है मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से नागपुर की जो दूरी है तेईस घंटे चालीस मिनट में कवर करती है। इसके तकरीबन पैंतीस स्टेशन हैं, एक हज़ार बावन किलोमीटर का डिस्टेंस जो है कवर करती है और इसकी एवरेज स्पीड जो है इस रूट पे वो है चवालीस किलोमीटर पर आवर, यानी कि ये मेल एक्सप्रेस टाइप की ट्रेन है और आपकी टिकट में सुपर फास्ट चार्ज नहीं जोड़ा जाएगा और ये डेली ट्रेन है। आगे हम बात करेंगे नंदीग्राम एक्सप्रेस के टिकट किराए के बारे में। तो मैं जो अभी आपको नंदीग्राम एक्सप्रेस का टिकट किराया बताऊंगा वो छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस मुंबई से नागपुर जंक्शन महाराष्ट्र तक का बताऊंगा। ये जो मैं किराया बताऊंगा कोचेज वाइज किराया बताऊंगा। वैसे इस नंदीग्राम एक्सप्रेस में first A C, second A C, third A C, sleeper class और जनरल क्लास के डिब्बे हैं। नंदीग्राम एक्सप्रेस जो वाया नांदेड़ होकर चलती है, इसमें फर्स्ट एसी का कोच है जिसका टोटल किराया बनता है मुंबई से नागपुर तक का वो है बत्तीस सौ पचासी रुपये, जिसमें तीन हज़ार अड़सठ रुपये तो बेस फेयर है, रिजर्वेशन चार्ज साठ रुपये है, एक सौ सत्तावन रुपये जो है वो जीएसटी चार्ज है और टोटल चार्ज जो है तीन हज़ार दो सौ पचासी रुपये है। इसके अलावा सेकंड सीटिंग में सॉरी सेकंड एसी में सीट का जो किराया है वो है उन्नीस सौ पैंतालीस रुपये, जिसमें अठारह सौ दो रुपये तो बेस फेयर है, रिजर्वेशन चार्ज पचास रुपये है, जीएसटी चार्ज जो है वो तिरानवे रुपये है। टोटल किराया इसका उन्नीस सौ पैंतालीस रुपये बनता है। इसके अलावा इस ट्रेन में थर्ड एसी के कोच भी हैं, थर्ड एसी के दो कोच हैं, तो जिसका मुंबई से नागपुर तक का जो टोटल किराया है वो है तेरह सौ पचपन रुपये, जिसमें बारह सौ पचास रुपये तो रिजर्व बेस फेयर है, रिजर्वेशन चार्ज चालीस रुपये है, जीएसटी चार्ज जो है पैंसठ रुपये है और टोटल किराया इसका जो बनता है वो है तेरह सौ पचपन रुपये। दोस्तों ध्यान रखें, जो स्लीपर क्लास और जनरल अनरिजर्व डिब्बों में कोई जीएसटी चार्ज नहीं जोड़ा जाता। स्लीपर क्लास का जो किराया है मुंबई से नागपुर तक का वो है इस ट्रेन का वो है पाँच सौ पाँच रुपये, जिसमें चार सौ पचासी रुपये तो बेस फेयर है, रिजर्वेशन चार्ज बीस रुपये है, टोटल चार्जेस जो है पाँच सौ पाँच रुपये है। इसके अलावा इस ट्रेन में जनरल अनरिजर्व डिब्बों के तकरीबन चार कोचेस हैं। नंदीग्राम एक्सप्रेस जो वह नांदेड़ होकर चलती है, मुंबई से नागपुर तक का जनरल अनरिजर्व डिब्बों का जो किराया है वो है तीन सौ रुपये। ये जो मैंने अभी आपको किराया बताया ये अपडेटेड और सही किराया नहीं है। सही किराया जानने के लिए आप रेलवे की वेबसाइट या टिकट काउंटर पर जाके जरूर कंफर्म कर लें, वहां से आपको सही किराया जो है कंफर्म हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं।
आगे हम बात करेंगे नंदीग्राम एक्सप्रेस जो कि वाया नांदेड़ होकर चलती है। इसके जान लेंगे छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से नागपुर जंक्शन तक कौन कौन से स्टेशन आते हैं। नंदीग्राम एक्सप्रेस जो वाया नांदेड़ होकर चलती है, छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से ये रोजाना शाम के चार बज के पैंतीस मिनट पे आठ नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होती है और इसके तकरीबन पैंतीस स्टेशन हैं। तेईस घंटे चालीस मिनट बाद ये ट्रेन जो है नागपुर जंक्शन महाराष्ट्र में पहुंचती है और एक हज़ार बावन किलोमीटर का डिस्टेंस जो है कवर करती है। इसके बाद ये ट्रेन जो है दादर सेंट्रल में पहुंचती है। दादर सेंट्रल में ट्रेन जो है शाम के चार बज के सैंतालीस मिनट पे पहुंचती है और चार बज के पचास मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर तीन मिनट का स्टॉप है। चार नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। थाने महाराष्ट्र में ट्रेन जो है शाम के पांच बज के आठ मिनट पे पहुंचती है और पांच बज के दस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। पांच नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और तीन सौ तैंतीस किलो सॉरी सिर्फ तैंतीस किलोमीटर की दूरी जो है कवर कर चुकी होती है। मैंने सॉरी तीन सौ तैंतीस बोल दिया था, तैंतीस किलोमीटर की दूरी जो है कवर कर चुकी होती है। कल्याण जंक्शन में ट्रेन जो है शाम के पांच बज के तीस मिनट पे पहुंचती है और पांच बज के तैंतीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर तीन मिनट का स्टॉप है। चार नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और बावन किलोमीटर की दूरी जो है यहां तक ये ट्रेन जो है कवर कर चुकी होती है। कल्याण जंक्शन का स्टेशन कोड है के वाई एन। इसके बाद ये ट्रेन जो है इगतपुरी स्टेशन में पहुंचती है शाम के सात बज के पांच मिनट पे और सात बज के दस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर पांच मिनट का स्टॉप है। तपोवन एक्सप्रेस के साथ यहाँ पर इसकी क्रॉसिंग होती है। इगतपुरी के बाद ये ट्रेन जो है नास नासिक रोड में पहुंचती है। नासिक रोड में शाम के सात बज के पचपन मिनट पे पहुंचती है और आठ बजे वहां से रवाना हो जाती है। लासल गांव में ट्रेन जो है रात के आठ बज के चौवालीस मिनट पे पहुंचती है और आठ बज के पैंतालीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर एक मिनट का स्टॉप है और दो सौ बत्तीस किलोमीटर की दूरी जो है लासल गांव तक मुंबई से यहां तक कवर कर चुकी होती है। मनमाड़ जंक्शन महाराष्ट्र में ट्रेन जो है रात के नौ बज के पैंतीस मिनट पे पहुंचती है और नौ बज के चालीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर पांच मिनट का स्टॉप है। छह नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और दो सौ छप्पन किलोमीटर की दूरी जो है यहां तक कवर कर चुकी होती है। यहां पर इसका इंजन भी चेंज होता है। नगर सौल में ट्रेन जो है रात के दस बज के पच्चीस मिनट पे पहुंचती है और दस बज के छब्बीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर एक मिनट का स्टॉप है। एक नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। दो सौ इक्यासी किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। रोटे गांव में ट्रेन जो है रात के दस बज के चवालीस मिनट पे पहुंचती है और दस बज के पैंतालीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर एक मिनट का स्टॉप है। दो नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। रोटे गांव का जो स्टेशन कोड है वो है आर जी ओ। इसके बाद ये ट्रेन जो है लासूर महाराष्ट्र में रात के ग्यारह बज के आठ मिनट पे पहुंचती है और ग्यारह बज के नौ मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर एक मिनट का स्टॉप है। एक नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। औरंगाबाद में ट्रेन जो है रात के ग्यारह बज के चालीस मिनट पे पहुंचती है और ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर पांच मिनट का स्टॉप है। तीन नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और तीन सौ सत्तर किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। जलना महाराष्ट्र में ट्रेन जो है रात के एक बजे पहुंचती है और एक बज के दो मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। एक नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और जलना महाराष्ट्र का स्टेशन कोड है जे। इसके बाद ये ट्रेन जो है पारटूर महाराष्ट्र में रात के एक बज के चालीस मिनट के करीब पहुंचती है और एक बज के चालीस मिनट पे ही वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर एक मिनट का स्टॉप है, एक नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकेगी। इसके बाद सेलू महाराष्ट्र में रात के दो बज के चार मिनट पे पहुंचती है और दो बज के पांच मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर पांच मिनट का स्टॉप है, एक नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और पांच सौ पांच किलोमीटर की दूरी जो है यहां तक कवर कर चुकी होती है और विजयवाड़ा साईनगर शिरडी एक्सप्रेस के साथ इसकी क्रॉसिंग होती है। इसके बाद ये ट्रेन जो है मनवात रोड में पहुंचती है। मनवात रोड में ये ट्रेन जो है रात के दो बज के उन्नीस मिनट पे पहुंचती है और दो बज के बीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। परभनी जंक्शन महाराष्ट्र में ट्रेन जो है रात के तीन बज के तेरह मिनट पे पहुंचती है और तीन बज के पंद्रह मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। यहाँ पर करीमनगर मुंबई एल टी टी एक्सप्रेस के साथ इसकी हर सोमवार को क्रॉसिंग होती है। इसके बाद परभनी जंक्शन का वैसे स्टेशन कोड है पी बी एन और यहाँ तक की जो दूरी है दो पाँच सौ छियालीस किलोमीटर के करीब जो है कवर कर चुकी होती है। इसके बाद ये ट्रेन जो है पूर्णा जंक्शन महाराष्ट्र में रात के तीन बज के अड़तालीस मिनट पे पहुंचती है और तीन बज के पचास मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है, दो नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। पांच सौ छिहत्तर किलोमीटर की दूरी जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है और तिरुपति साईनगर शिरडी वीकली एक्सप्रेस के साथ इसकी हर बुधवार को क्रॉसिंग होती है। इसके बाद ये ट्रेन जो है हजूर साहब नांदेड़ में सुबह पांच बज के तेरह मिनट पे पहुंचती है और पांच बज के पंद्रह मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है, दो नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। मुड़खेड़ जंक्शन में ट्रेन जो है सुबह पांच बज के अड़तालीस मिनट पे पहुंचती है और पांच बज के पचास मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है, दो नंबर। इसके बाद ये ट्रेन जो है भोकर स्टेशन में पहुंचती है सुबह छह बज के नौ मिनट पे और छह बज के दस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर एक मिनट का स्टॉप है, एक नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। भोकर के बाद नंदीग्राम एक्सप्रेस जो आया नांदेड़ होकर चलती है, वो अपने अगले स्टेशन हिमायत नगर में पहुंचती है, जो कि इस ट्रेन का बाईसवां स्टेशन है। यहाँ पर सुबह छह बज के चौवन मिनट पे पहुंचती है और छह बज के पचपन मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर एक मिनट का स्टॉप है, एक नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और छह सौ पचासी किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। हिमायत नगर के बाद ये ट्रेन जो है ससरा कुंड स्टेशन में पहुंचती है। ससरा कुंड में ये ट्रेन जो है सुबह सात बज के नौ मिनट पे पहुंचती है और सात बज के दस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर एक मिनट का स्टॉप है। इसके बाद किनवत स्टेशन में पहुंचती है सुबह आठ बज के नौ मिनट पे और आठ बज के दस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर एक मिनट का स्टॉप है, एक नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। आदिलाबाद स्टेशन में ट्रेन जो है सुबह नौ बज के पच्चीस मिनट पे पहुंचती है और नौ बज के तीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर पांच मिनट का स्टॉप है, एक नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और सात सौ नब्बे किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है आदिलाबाद जो है। इसके बाद ये ट्रेन जो है पिंपल खूटी स्टेशन में पहुंचती है। पिंपल खूटी स्टेशन में ट्रेन जो है सुबह दस बज के बीस मिनट पे पहुंचती है और दस बज के बाईस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। दो मिनट का स्टॉप है। पिंपल खूटी के बाद ये ट्रेन जो है लिंकटी स्टेशन में पहुंचती है। लिंकटी स्टेशन में ट्रेन जो है सुबह ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पे पहुंचती है और ग्यारह बज के तेरह मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है, एक नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और आठ सौ तीस किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। कायर स्टेशन में ट्रेन जो है दोपहर के बारह बज के तीन मिनट पे पहुंचती है और बारह बज के पांच मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है, एक नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और छह सौ आठ सौ छप्पन किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। दोस्तों अगर कुछ मिस स्पेलिंग होगी तो माफ़ करना, आ, मैं शायद सब शब्दों को थोड़ा सा सही नहीं पढ़ रहा हूँ। और वानी स्टेशन में ट्रेन जो है दोपहर के बारह बज के चवालीस मिनट पे पहुंचती है और बारह बज के छियालीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। मजरी जंक्शन में ट्रेन जो है दोपहर के एक बज के अट्ठाईस मिनट पे पहुंचती है और एक बज के तीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। दो नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और ए पी एक्सप्रेस के साथ इसकी यहाँ पर क्रॉसिंग होती है। इसके बाद ये ट्रेन जो है वरोरा स्टेशन में पहुंचती है एक बज के तरतालीस मिनट पे और एक बज के पैंतालीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। दो नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और वरोरा का स्टेशन कोड है डब्ल्यू आर आर. इसके बाद ये ट्रेन जो है हिगन घाट में दोपहर के दो बज के अठारह मिनट पे पहुंचती है और दो बज के बीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। एक नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। हिगन घाट जो है इस ट्रेन का बत्तीसवां स्टेशन है और नौ सौ तैंतालीस किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। हिगन घाट के बाद नंदीग्राम एक्सप्रेस जो वाया नांदेड़ होकर चलती है वो अपने तैंतीसवें स्टेशन सेवाग्राम जंक्शन में दोपहर के तीन बजे के करीब पहुंचती है और तीन बज के एक मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। दो नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। इसके बाद हिग सॉरी नंदीग्राम एक्सप्रेस जो वाया नांदेड़ होकर चलती है वो अपने सेकंड लास्ट स्टेशन और नागपुर के पहले स्टेशन अजनी स्टेशन में पहुंचती है। नागपुर से पहले जो स्टेशन आता है अजनी स्टेशन पे पहुंचती है। यहाँ पर दोपहर के तीन बज के तीन बज के तिरपन मिनट पे पहुंचती है और तीन बज के पचपन मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है। दो मिनट का स्टॉप है। एक नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। इसके बाद नंदीग्राम एक्सप्रेस जो, जो वाया नांदेड़ होकर चलती है फाइनली अपने आखिरी स्टेशन नागपुर जंक्शन महाराष्ट्र में शाम के चार बज के पंद्रह मिनट पे पहुंचती है और पांच या सात नंबर प्लेटफॉर्म पे जाके अपनी यात्रा जो है समाप्त कर लेती है। दोस्तों इसी के साथ नंदीग्राम एक्सप्रेस जो मुंबई से नागपुर तक चलती है उसकी वीडियो जो है समाप्त होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं, या अगर आप चाहते हैं किसी तरह की और वीडियोस बनाता रहूं तो भी कमेंट करके जरूर बताएं, मैं उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन बाकी लोगों तक भी पहुंचती रहे और मेरी बाकी अन्य वीडियोस को भी जरूर देखते रहे और लाइक और शेयर जरूर करते रहे। अगर आप नए हैं या अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।